हेलो दोस्तों वेलकम टू यूनिक ऑनलाइन गुरू चैनल एक्सल की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है एक्सल की इस क्लास में हम लोग आज पढ़ेंगे नमबर जो की यहां आपका शो करता है देखिए नमबर सेल और क्लिप बोर्ड ठीक है तो आईए सबसे पहले देखते हैं सेल में क्या है देखिए इंसर्ट डिलेट और फॉर्मेट आईए देखते हैं तो पहले हम कोई एक एक्टिव सेल ले लेते हैं जैसे बीटू और यहां पर हम कुछ लिख देते हैं जैसे कि मानीजी हम लिख देते हैं यूनीक ऑनलाइन गुरू जैसे कि हमने इस cell में लिख दिया unique online guru इसको थोड़ा सा auto fit कर लेते हैं ऐसे double click कर देंगे तो जो maximum length होगी आपके टेक्ट की उससे cell जो है आपका fit हो जाएगा ठीक है अब जैसे हमने unique online guru कर दिया यही हमारी इससमें active cell है ठीक है अब हम insert पे आते हैं तो insert पे जैसे ही click करेंगे और insert cell पे जाएंगे cell मतलब यही है आपका intersection of row and column बीटू जैसे अब देखिए जैसे कि इसमें लिखा है कि shift cell right अगर आप इस समय okay करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा जो cell है unique online guru यह कहां हो जाएगा नीचे आ जाएगा क्योंकि हमारा इस समय active क्या है shift cell down ठीक है हमने right किया और okay कर दिया तो देखिए जो लिखा था वो आपका right में आ गया और बीच में Excel इंसल्ट हो गई जो की b2 हो गई ठीक है तमन में आएगा आप लोगोंको आईए right वाला हो गया इसी तरे right क्या करेंगे down वाला देखिए shift cell down हमने किया okay तो ये जो था जो cell हमारी active ठीक हो गई वो क्या हो गई नीचे आ गई और उसके उपर एक cell और इंसल्ट हो गई ठीक है अब हम करतें entire row तो पूरी row आपकी insert हो गई कहां से लेके two वाली जो पूरी row थी ये पूरी insert हो गई और अगर आप column इंसल्ट करेंगे तो आपका column भी insert हो जाएगा entire column हमने किया okay और एक ठो देखिए b वाला column जो है ये insert हो गया और c वाला जो था जो पहले b था वो shift हो गया ठीक है दोस्तों आईए अब क्या है insert sheet row तो इसको जैसे ही करेंगे तो वो क्या करेंगा एक row insert कर देगा sheet का column insert कर देगा देखिए इसमें column insert कर दिया ठीक है अब इसमें का एक sheet insert कर दिया जो कि देखिए ये नीचे आप लोग को sheet 1 और ये sheet 2 हो गया ठीक है दोस्तों तो आईए देखते हैं delete में आ जाते हैं next option है हमारा और add to cell वही रखते हैं जहां हमने लिखा है ताकि difference पर देखिए delete cell जैसे ही करेंगे तो अब पूछरा कौन से cell delete करें तो देखिए दोस्तों जैसा कि उसमें option था कि हम add कहां कर रहे थ देख है हमारी जो cell थी वह right में move हो जाए था तो डिलीट भी कौन से होगी left वाली दूसरा option क्या था हमारी जो cell थी active वह down आ जा रही थी तो अप में हो रहा था तो अप वाली डिलीट हो जाएगी अप फिर entire row entire column माली जी हमने कहा left ठीक है डिलीट हो गई ठीक है फिर हम आ जाएंगे हमने कहा अप तो अप वाली डिलीट हो गई डिलीट आपको इसलिए वो दिख रहा है जो लिखा हुआ है क्योंकि active cell वही है देखिए पूरी पूरी row और column डिलीट हो जा रही है और डिलीट sheet का भी option है ये अब ये इस से मैं yes कर जूंगा डिलीट तो sheet 1 डिलीट हो जाएगी जिस पर हम लोग वर्क कर रहे है तो cancel करके sheet 2 पर आएंगे और delete पर आएंगे और delete sheet डिलीट हो गई ठीक है ठीक है दोस्तों हमने क्या देख लिया insert और delete आईए format में देखते हैं देखिए format में row की height है ठीक है आप जैसे ही इसको click करेंगे तो आप से पूझेगा कि आप height कितनी रखने चाहते हैं ठीक है दोस्तों इसको फिट करेंगे तो normal जो होती है वो हो जाएगी column की width यह maximum आपकी दोस्तों 255 तक रहती है इसको हम जो लिख देंगे यह वो हो जाए 54 लिख दिए तो देखिए column की width जो है आपकी B column हमारा active था इसकी width हो कही 255 ठीक है और default width कर देंगे तो default हो जाएगी default आप ही क्या होत ठीक है hide and hide में hide row हो जाएगा देखिए जो row हमारा था एक फो हाइड हो गया 4 के बाद आपको 6 दिख रहा है 5 वाला हाइड हो गया क्योंकि वो active था ठीक है hide column बी वाला देखिए column हाइड हो गया क्योंकि जो आपका active रहेगा वही hide होगा ठीक है active row column जो होगा वही hide होगा hide sheet unhide row अब देखिए वो row आकाई 5 वाली अब जैसे ही हम यहाँ unhide कर देंगे unhide column ठीक है तो हम लोग उन्हें क्या देख लिए दोस्तों insert, delete और format आईए अब देख लेते हैं जैसे कि clipboard में आपका लिखा cut copy format painter तो format painter क्या होता है तो जैसे माली जम ने यहाँ पर यह लिखा और इसमें कुछ formatting कर दी जैसे इसको yellow कर दिए bold कर दिए और underline कर दिए अब माली यहाँ पर हम कोई number लिखते हैं इस cell में enter कर दिए अब इसमें हमको यही same चीच चाहिए ठीक है तो हम क्या करेंगे यहाँ क्लिक करेंगे format painter पर क्लिक करेंगे और इस cell पर लाकी क्लिक कर देंगे तो आपका same जो भी formatting आपकी A2 में है वो same formatting किसमें आ जाएगे आपकी C5 में और cut मतलब यहाँ से cut हो जाएगा और copy मतलब copy हो जाएगा ठीक है जैसे यहाँ क्लिक किये cut किया हमने अब यहाँ पर आके हम right click करेंगे और paste कर देंगे तो देखिए cut होके यहाँ से हट गया ठीक है और copy मतलब क्या होता है दोस्तों जैसे copy हो गया और paste तो copy मतलब उसकी एक copy बन जाएगी दूसरे location पर cut मतलब वो उस location से move होके दूसरे location पर आ जाएगा ठीक है दोस्तों अब देखिए जो कि यह आपका formatting है number format इसमें journal है number currency मतलब आप जो भी number लिखे होंगे उसके आगे क्या लग जाएगा रुपीज का fine लग जाएगा देखिए इसमें लग जया रुपीज कॉमा लग जया ठीक है date है यह long date में मतलब आपका month लिख जाएगा वो alphabet में और salt date में month रहेगा आपका number में ठीक है time में time आ जाएगा percentage आ जाएगा यह आपका होता है दोस्तों accounting number format इसमें आप currency चुन सकते हैं English, India, United States, United Kingdom और more accounting format यहाँ पर आपका percentage लगेगा यह comma लगाएगा यह increase करेगा decimal और यह decrease करेगा decimal ठीक है दोस्तों तो आज के लिए इतना ही thank you very much वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें देखते रहें कोई भी query हो हम लोग से आप पूछ सकते हैं ठीक है दोस्तों बाकि जितनी भी आप लोगों को formatting दिख रही है या tap दिख रहे हैं यह सब आगे जैसे है जैसे हम लोग formula पर work करते जाएंगे इनका use करते जाएंगे ठीक है